salman khan ने किस स्टार को अपने घर गैलेक्सी अपार्टमेंट से बाहर निकाला? किस एक्टर से salman khan की हुई उनके घर में बहस? इस वीडियो में आपको बताएंगे ऐसी डिटेल। salman khan यूं तो अपने घर गैलेक्सी अपार्टमेंट का दरवाजा हर किसी के लिए खोल कर रखते हैं, मगर अली अब्बास जफर ऐसे शख्स हैं जिन्हें bhaijaan ने बाहर निकाल दिया। इस दौरान salman की डायरेक्टर अली अब्बास जफर से खतरनाक तीखी बहस हुई। बताया जा रहा है कि बस हाथापाई तक नौबत नहीं आई थी, मगर salman का पारा हाई था। अली अब्बास जफर से जब इसे लेकर पूछा गया तो उन्होंने गलत बताते हुए कहा, ये पूरी तरह से गलत और बकवास अफवाह है। salman khan मेरे बड़े भाई की तरह हैं और हर कोई जानता है कि हम एक दूसरे की फैमिली का सम्मान करते हैं। मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं, salman और मैंने कई चीजों पर बात की और जल्दी हम बहुत अच्छा वक्त साथ बिताने वाले हैं। अली अब्बास जफर ने इस विवाद की वजह भी नहीं बताई, मगर मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जाता है कि salman khan की फिल्म टाइगर जिंदा है में अली अब्बास ने बारह कट लगाई थी, जबकि salman khan चाहते थे कि मूवी को पंद्रह मिनट और छोटा किया जाए। इसी बात को लेकर दोनों के बीच जबरदस्त जुबानी जंग हुई और गुस्से में आकर salman khan ने अली अब्बास जफर को घर से बाहर कर दिया था। salman khan और संजय दत्त के बीच काफी पुराना रिश्ता है, मगर एक बार ऐसा हुआ कि संजय दत्त को salman के घर में एंट्री नहीं मिली। उन्हें गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर से ही जाने को कह दिया गया। कुछ करीबियों के मुताबिक salman khan ने संजय दत्त के कुछ दोस्तों को अपनी अहमियत दिखाई, साथ ही ये भी बताया कि उनका कद कितना बड़ा है। ये बात संजय दत्त तक पहुंची तो बिना देरी किए वो salman khan के घर पहुंच गई और उनके तेवर मारपीट करने वाले थे। संजय दत्त गैलेक्सी अपार्टमेंट पहुंचते ही चिल्लाई, दम है तो बाहर निकल। दावे के मुताबिक उस वक्त रात के चार बज रहे थे। संजू बाबा की आवाज सुनकर salman khan के भाई घर के बाहर आए और उनका गुस्सा शांत कराया था। salman khan की बोनी कपूर से अब उतनी अच्छी बॉन्डिंग नहीं जो कि पहले हुआ करती थी और इसी का खामियाजा बोनी कपूर को उठाना पड़ा। salman khan ने एक बार तैश में आकर बोनी कपूर को अपने घर में नहीं घुसने दिया। बताया जा रहा है कि बोनी कपूर किसी काम के लिए salman के घर गैलेक्सी अपार्टमेंट पहुंचे। वहां उन्होंने खान फैमिली के साथ मीटिंग करनी चाहिए, मगर salman ने वहां नहीं होने की बात कह दी, जिसके बाद बोनी कपूर को मायूस होकर लौटना पड़ा। दोस्तों, क्या आपको लगता है कि salman khan ने इन सितारों को अपने घर से बाहर करके सही किया और इनमें से किसकी गलती आप salman khan के मुकाबले ज्यादा मानते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें।